मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था हम कुछ चैनल बना रहे हैं तब दर्वाजे लगने थे अब सारे दर्वाजे लग चुके हैं छे के चैनल लगभग रेडी हैं और काम आखरी चरणों पर देखिएगा यह थोड़ा मारती है तो यहां पर इस समय जो हो रहा है य जिसमें वो सारा अंदर चला जाएगा और इस समय छप्पे भी काम चल रहा है आईए मैं आपको दिखाता हूं उससे पहले मैं बताना चाहूंगा कि इस समय अंदर बिजली का काम पूरा हो चुका है तो सारे स्विच होल्डर हीटर्स के लिए सौकेट यह सब लग गए हैं और यह हमको इसके लिए एक पैसा भी नहीं खर्च करना पड़ा हमारा पिछला वीडियो शापूर के एक संजे राना जी है उन्होंने देखा वो आए उन्होंने विजिट किया तो उन्होंने यह सब कुछ हमें डोनेट किया है और उन्होंने सीमेंट की बोरियां भी दी है शृट पर इस समय क्या है इंसूलेशन का काम चल रहा है तो हमारे मिट्र राजीव जी घंगल में उन्होंने सारा ग्लास मूल भिजवाया है तो ये जो हमाए सारी वेड़ु़ टीम है इन्होंने अले ग्लास मूल बिचारे है तो हर कजल के ओपर और सीमिंट की एक अब इसके बाद जो आखरी दो काम बचे हैं वो यह है यह देखिए यह जो सारा ब्लॉक्स हमने लगाए है इसके उपर इससे में पुट्टी चल रही है पुट्टी के बाद इसके उपर बस रगडाई करके एक इनायमल पेंट हो जाएगा ताकि हमें दिवारे धोने में असान हो क्योंकि हर एक डॉग के बीच में आपको धोना बहुत जरूरी है हम फिनायल से धोते हैं और बस एक आखरी हमें चाहिए चिकना फरश अंदर भी और बाहर भी बाहर वाला बाहर की और नाली रहेगी अंदर वाले की नाली यहां अंदर बनेगी जब फरश डलेगा तो एक नाली बनेगी जिससे सफाई करने में असानी हो क्योंकि जितना आप साफ करना असान रखेंगे उतना आपके लिए साफ सभाई मिंटेन करना इजी रहेगा और इंफेक्शन का खत्रा उतना ही कम हो जाएगा थैंक यू